प्यारे बद्यार्तियों आज जासी डिस्कस करांगे में सेकंडी अर्दे थार्ड समेश्टर दे सेकंड पेपर है जिडा साड़ा कंपाल्सरी मोडरन पलिटिकल अनल्सस अधुनिक राजनीतिक बसलेशन इस सेकंड पेपर है कंपाल्सरी घड़ा आसी इस बेपर बारे डिसकस करांगी इस देशिवस्त बारे डिसकस करांगी कि मोडर्न प्लीटिकल अनल्सस्थ लिटिकल सैंस दे ध्यान विच एक नमें कंसेप्ट नू लेके नमियातार नावान लेके क्पर है जिडा के क्योंके पिछली भीमी सदी दे विच प्लिटिकल सेंस दे अध्यान दे विच बहुत सारी आ तब्दीलिया आए या ओना जिन्ने भी कंसेप्ट नमें सामने आए अंतराटरी सबंदा दे विच उन्ना सारे उन लेके इस दा अध्यान किता जाना शुरू हुए अंतराश्टरी लेवल ते कि जिडिया नमियातार नामा नमें कंसेप्ट नमें प्रॉब्लम्स दुनिया दे विचाहियां उन्ना दे ध्यान नू लेके इस करके असी इस पे परवारे डिस्कुस करांगे modern political analysis भीमी सदीदा इक नमियातार नामा देदा आर्त सब्जेक्ट है विशा है प्लिटिकल सेंस दा ही पार्ट है ही वी क्योंके बीमी सदी दे विच अंतरा आत्री सबंदा दे विच बहुत सारे गां तब्दीलियां हुई यहां दो सेकंड वड़ वार लड़े गए ते होर समाजबादी करांती होई सोवित जुनियन दे विच रशिया दे विच उन्नि क्योंके जडि प्लिटिकल सेंस दा पुरातन देहन सी साल पहला तक ओपुलिटिकल सेंस नो एक कर अ मतल सरकार दा आ richtigन करनी वाला विचा ते रहाज़ता देहन करनी वाला विचा आही वन्नें जन्दा सी प्लिटिकल सेंटिस्ट सी जडि लेबरेरियां दे विच बैके रसार्च कर दे सी जा समाज दे विच दुनिया दे विच की वापर रहे उस चीज़ ना उना दा बहुता लगाओ नहीं से क्योंके दो विषवजुद होए कोल्डवार शुरू होगी बहुत सारे देस्चाणे ने नूगलर वैपन बना ले ते आर्मजरे से जडू होगी दुनिया दे विच दित सान dapat इसकर के क्लोनियलीजम दे बीच अफरीका ते एशिया दे बहुत सारे देश अंडर सी क्लोनियलीजम दे सेकर्ड बड़ बार तो बाद क्लोनियलीजम जड़ा कमजोर हो गया ते नमे देश ने एफरोईशन कंट्री ने जड़े वजाद होने शुरू होए इस तरह बहुत सारियां तब्दिलियां अंतराष्टरी सबंदा दे वच्चे जांतराष्टरी लेवल ते होई यां प्लिटिकल सैंस देख सब्जैक्ट दे तौर ते एह जड़ी इसनूं नम्याता आर्नम के जड़ा दुनिया इनने संक्ट चाहे बहुत सारे देश गुलाम ह जा कई गुलामी तो अजाद हो रहे हैं उन्हान ने आपनियां समस्या महन गरीब्भी है बमारी है राजनित्त कता और ते आर्थक तोर ते ओ पचले हुए हैं इनन देशनियां समस्या महन क्यों पएदा हुएं आते कि में उनना नुहल किता जा साकत है इनना वारे यड़ा सब्सक्राइब पराणियां स्टडी सी प्लिटिकल सेंस दी वो कोई भी इस गलवारे नी दस रही से इस करके इस वुच्छा जान लग गया कि इना चीज़ांदा अध्यान करना भी जुरूरी है तहां ए अमेरिका दी इसकागोज उनिवस्टी वी चीजा हो बहुत सरी जुनि सब्सक्राइब करना शुरू किता होना ने के मतलव भी ए प्रावलम जन क्यों हान तेनान के में हल किता जाना चाहिंदा ए चीज़ां भी प्लिटिकल सेंस दी स्टडी दे विच्च जैदा विशावास्तु होनियां चाहिंदी हान के हमन बहेवियर है जेडा ओहो उदा अध प्लिटिकल सेंस दे अध्यन बिच शुरू होई कि मनुख़दा बहेवियर है जेडा ओधा अध्यन कीता जाना चाहिंदा उदा अध्यन करके क्योंकि पहला जेडा प्लिटिकल सेंस दाध्यन स्टेट ते गवर्मेंट जाइस दियां संस्तामा इंस्टिशन जनार सबंद सी इनना चीज़ा मारे बहुती गाल नहीं करदा सी फिर जेडा बहेबरल अप्रोच सामने आई जिसन मतलब जीदे विचे गाल किती ही कि हुमन बहेवियर दा एक हीजी सेंटिफिक रसार्च होने चहें दिया पीरिकल स्टडी ते जोर देता जान लग गया ते बहेबरलिजम सामने आया है मॉडरन पुलिटिकल एनर्सित दे विचे बहेबरलिजम दा कन्सेप्ट आजिडा हो ये सेकंड बड़ बार तो बाद आया ये वी थोड़े दे विचे है के मनुख दा बहेवियर देहन दा देहन किता जाना चाहीं नहीं मतलब उदा ध्यान करके एक सेंटिफ एक एंपिरिकल स्टडी करके ही जिस दे बिच कुष डेटा क्लेक्ट करना टेटे दानेल्सिस करना ते फेर कोई नमीथ है इस तरह है पोड़ेबरलिजम और पोस्ट बहेबरलिजम दो टॉब बंदेया है तो डेशलेव से दे बिच्च वहेबरलिजम दे विच्च जमें प प्लिटिकल सेंटिस्ट सी उन्हां दा विचार सी कि हुमन जेडी माइंड है हुमन बहेवियर है इदा विचार इदा स्टडी जरूरी है किसे भी समस्या प्रावलम दुनिया दे विच बाप पर दिया कोई दो देशां चल लडाई हुं दिया ता वो संगार से चल दा देशां दे विचाप से इंटरनेशनल पॉलिटिक से जड़े सवांदने देशां दे आप सी उन्हां दे विच्च हुमन बहेवियर दा बहुत रोल हुं दा है इस करके प्लिटिकल सेंस दी जड़ा सही अध्यान है उह स्टेट दे गौर्णमेंट दा देहां नहीं नहीं ओ दे विच्च हुमन बहेवियर दा भी शामल होना जरूरी है ते इसनों मोर सेंटिफिक त्रीके देना असीं सही नतीज्या दे पहुंसा के देहां कि दुनिया दे विच्च कोई भी चगड़ा हुंदा है जा कोई समस्यां दिया देशां दे आप सी सब अब आप्र दा है ता उथे मतलब भी एज जरूरी हो जान्द है के असी उथोंदा जी टा अनुऐर्नमेंट है साठाव इसे कि आर्या स्मच्या स्मील प्रविटिकल स्मस्यादा स्लूशन कर सागदिया जी उदा सेंटिफिक तरीक किनाल रिसर्च किती जावे तूल जैन टेक्नीक्स ते इनना ने बहेवर लेजने बिच बहुत मतलब जोर देता है कि असी इदे रियाल्टा जेड़े हो सही तरीक किनाल डेटा कलेक्ट करके उद सेंस करता हूं ने पिलिटिकल सेंस वेली फरी सेंस दा मतल हुंदा है कि जिस विच जिदिया सर्दियाक स्माजक कद्रा कीमता ने बहेवियर है वी ओदा इनना जादा रोल नहीं है गया इता जिमें सेंटिफिक तरीक के देविचे ऑक्सीजन ते हाइड्रोजन नों एक खा बंड़ना दा पाने ही आए जहें जो तरीक के दिनर सेंग बला मांगे परन्तु जिड़ा इननी इस तरह दी एस प्लिटिकल सेंस है जिडिक समाजक सेंस है एदे विच्च हुमन बहेवन नूं मनफी नहीं किता जा सकता फिर एस एस से अदा आर्टे लोचना हुई कि जिड को मैंट से होदे विच उठ्था कि जिसदा ना रख्यागा पोस्ट बहेवर लेजम थोटे सलेब्स देविच इस तरह एक तब बहेवर लिजन वा क्वाश्चन बढ़ना है इक मतलब पोस्ट बहेवर लेड़न थियोरी मतलब है कि थोड़ा जेड़ा सकदरां कीमता ने समा दे विच रहने हुए उन्ना दा दा ते आन रखके ही रखना जरूरी है बेसक सार्थी रिसार्च के नहीं मर्जी सेंटिफ के तरीक के ना करिए आशी डेटा कलेक्ट करके वोड़ी टैबूलेशन करके वोड़ा अनलसिस करके कोई ठीओरी बिल्ड करिए परंतु वड़े विचों human behavior नूँ मनफी नहीं किता जा सकता इस करके सारी सेंटिफिक तरीके दे नाल लाल जदो सी खोज कर देया किसे भी समस्च्या दी दुनिया दे विच ता सानू human behavior की है एदी भी अध्यान सानू करना जरूरी है फेर यसी सही जड़ा कोई हो दा conclusion कर सकते हैं इस तरह एहे जड़ा बेहेबरलिस्ट प्रोच सी ओ है केसी बैल्यू फरी ते जड़ी पोस्ट बेहेबरलिस्ट सी ओ बैल्यू लेडन के human mind दा अध्यान किता जाना भी जरूरी है कि किसे वी जांक दे विचे किसे वी देश दे रेशना दे पिचे इक व्यक्ति दा जड़ा मुदे म मैं दा अध्यान किता जाना भी जरूरी है जिमें सेकंड वड़ वार दे विचे सी देखे के जर्मन दा चांसलर सी हिटलर हिटलर ने मतलव हिस्त्रा जंगी अक्टिविटीज शुरू कर देतिया अग्रेस अक्टिविटीज गवंडी देशानु तंग परेशान कर देता प पे ना कहिए के जर्मनिक अग्रेसर स्टेट सी सानु हिटलर दा भी हिएवियर भी स्टडी करना पर हुगा है इस भी सेकंड वर्वार क्यों सुरू हुई यह दो एचीज जाने विचे इस तरह हैं मन भी हिएवियर जिड़ा प्लेज मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल टू फा पर्टिकुल प्रोव प्रोलम इस तरह हैं दो क्वाश्चन बन देने बेहेवरलिजम एड पोस्ट बेहेवरलिजम असे यह दोनों तो अड़े लेशन लेखे हुए है ते लिख साकते हों अंग्रेज जी पंजाबी जी नहीं भी होया कोई लेशन ता अंग्रेज जी वाला पावर अलीट्स के आ जाना है कि असी कि जम्या आम पड़ दिया एक चेप्टर आना एक पूरा क्वेश्चन बढ़ देंदें कि डेमोक्रेसी दे विच्छ पसी करना डेमोक्रेसी फार्टी पीपल ऑफ दी पीपल बाई दी पीपल एए नू कंडेम कर दिया है त्योरी यह है कि सारी सारे लोग को ओदे विच प्रसेस दे विच शामल नहीं हंदे दे आर हैंडफुल ऑफ पीपल दोज रूल ओवर दी मासज जेड़े मतल लोकां ते रूल कर देने दे आर हैंडफुल पीपल ओही एक पावर लीट है और न और किसे भी पार्टीच हो सकती है और कुछ लोग का ने हथाची पावर रहन दी है इस करके एक कहना गल्त है कि सारे लोग किसे प्लिटिकल प्रसेस दे विच शान हों दे हैं इस जेड़ी प्रेजेंट डेमोक्रेटिक सिस्टम चल रहे है इस दे विच ता लोग का नो सिर्फ बोटर बनाके रख देता गया इत्तों क्लास है सिर्फ ओदे विचे ही जड़ी पावर दा जड़ा शेर बादलदा रहना है तो बादल दी रहन दिया एक तो बात दूजी आ जान दिया इस तरह ए मतलबी अलीट थेरी एह है इदे विच आसी डिसकस करांगे के जड़ी डेमोक्रेटिक लीटिजम भी कहा जान दे क डेमोक्रेशी दे बिच्छ प्रेज़ेंट डेमोक्रेशी दे बिच्छ सारे मास जोद्धा इनवाल्व नहीं हुंदे देखनु अनवाल्व हुंदेने प्रतु आसली रूलिंग कलास जा असल पावर था कुछ लोग का दे बिच्छ ही रहन दिया चाहे वो किसे भी पार्ट पावर तुसी पढ़ोंगे दे बिच्छ आज़ेंगे पावर आसी पढ़ना के पावर किया डेफिनिशन ते पावर दे किनी टाइप सो साकतिया ने ते वदिया अब शेश्ता माजा क्रेक्टरिस्टिक्स की हो साकते ने एक क्वेश्चन दे बिच आजाना है एवी थोड़ आउन साहर पुर्वा आप्दकार लेंदा है इस तरह पावर दा एक क्वेश्चन बनदा है उस्तो बाद आजा एनफिल्यूंस जिदों पावर क्योंके जड़ी पावर हुं दिया है ओदे बिच्छ मातला थोड़ा सकती भी हुं दिया है कि जैसी व्यक्ति दा कोई ओदी ग हुं some da जड़ो ओदे विच्छ हाननी पहुंचाने मेंट नहीं हुंदा सिर्फ कर्के ही दुझ्ज दे विचाराशन बदले जा सकता है ओव उब्दा है जा नहीं हुंदा है पर तुप पावर दे बाचे ओ अधिवारे न व्यक्श सी जुरूर निन्यनका भ melodies लिए सब्रीक्फित्षा सब्सक्राइश सब्सक्राइए ब मालें मनिश्टर हों देने डेमोक्रिसी दे विच्छ हो अफसर हों देने जिड़े नों कोई कुनुनी तो औरते कोई अप्रूबल में लगके लोका दी लेजिटी में सी द्वारा उस पावर हथ हों देने जा पावर भूल बढ़ देने उस नूं अथार्टी के हाएं दा है इस करें अथार्टी केने के समझे लिए है ति अथार्टी दे करेक्टरिस्टिक्स की ने एवी इतोटे सलेव सदे विच्छा जन्द है दुझे पास से एक टॉपक हो रहा है लेजिटी में सीदा के जीड़ी जिमें समय देने से ऐसी के लेजिटी में पावर ओलवेज अथार्टी ठीक है लेजिटी में सी की हुंदिया है अवाम दी अप्रूबल लोग का दी कंसेंट कोई भून जिमें कोई डिक्टेटर बन जान्दा है किसे देश दे विच्छ ओहो ओधी डारकार्न लोग को दा अख़दा मांदयान और रूल भी करदा है और डिफेक्टो हेड हुंदा है दुज्जे पास से कोई चुणया होया लोग का दारा अलेक्टर जेड़ा बंदा हैड़ ऑफ दी स्टेट जाहेड ऑफ दी गवर्मेंट बंदा है और डी यूरे हो जान्द है और लेजिटी मेंट होंदा है जेड़ा किसी गोली नाल जा अपनी पावर नाल फौज दे ज लेजिटी में सीदा भी आंदा है इस तरह थोड़े इस चार टॉपक बंदे ने पावर इंफुलेंस ते अथोर्टी एंड लेजिटी में सी एक दुजे नाल मिल्दे जुद्दे टॉपक ने सारे थोड़े ओदे विच्च हैगे हैं दुजे पासे आ जान्द है पलिटिकल पार्टी एंड प्रेशर ग्रूस इडेमोक्रेसि देовिच्च राजनित के पार्टीयां ना हुना बहुत जिरूरी है हैं दिफ्रेंक लोकन दिवाज डिफरेंट बिचारता रहां अपार्टियां होना बत वद्पार्टी ई होना इह एक चंगी डेमोक्रेशी दी दी इस तरह बहुत सारे देजिक टूपार्टी सिस्टम हुं इक पर्धी सिस्टम है, एक सिंगल पर्टी इसमने दी जड़े socialisist country होंदे ने चीन होया हूथ गौम्मिनिस्ट पर्टी दा रूल है, वह सिंगल पर्टी हो गया, कहीं he too party हुनदा है, जिसमर इंट्र पुलिटीकल पार्टी के निकिशनद निallstellen नेकिवा व कुछ नोग जना बचारता रह आज हुए बन दिया है इसे तरह एक टॉप का थोड़ा पच्छनेते बन दा है दूज्जा है प्रेशर ग्रुप्स प्रेशर ग्रुप्स की हुंदे ने अपने हित्ता दी पूर्ती ली या उन्हानों प्रटेक्ट करन लई हार डेमोक्रेटिक सिस्टम दे विचे कुछ और्गनेजेशन दया कि इंडिया ने जे में फार्मर एजिटेशन है। जूझे होन इन्डिया दे विचे किसानना दे मूहमेंट चालए किसानना ने जड़ी यथे बन दिया पार्ती किसानन जुनिया ने एक है एक प्रेशर ग्रुप्स है इस तरह ब cell infused दे बार्ष झे प्रेंग्हत्र जिन्ना दा मतल मक्स दोंद है कि अपने हित्ता दी मतल प्रटेक्शन करना ते सरकार नूँ तो फैदे लें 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 उहों उनु प्रेशराइज करना अपनिया मंगा मनवोना इस तरह एवी इक डेमोक्रिसी दा जरूरी चीज है प्लिटीगल पार्टी इन होना ते प्र आपने हित्ता दी रती रखी ली अपनी एमांगा मनवाउं ल यूस्त प्रस्विया त्याहिं के श्रोंद करनी हे न किकोचान ते लिट्यकयव अन्यक्साइचर बिटेकलری पार्टी ंद्रेशर गुरूपब्स है अगला टोपक है प्लिटीगल क्ल्चर एंड प्लिटीगल सोशलाइजेशन, political정을 कल्चर से पहला आघगा nation, political socialization की है, जदों, जड़ा मतलब citizen इंड़ो अ आपने political oh process, political socialization is a process by which political learners are और मेंटेंड और चेंज्ट एचीज है एक विदी है जिस द्वारा प्यक्ति अपने आपनूं किसे प्लिटिकल सिस्टम नाल जोड़दा है बाई बर्थ कोई बच्चे नूं कुछ नहीं पता हुंदा कि कौन प्लिटिकल पार्टी है साथ राजनितक सिस्टम किया साथ देश और जिड़ा एनवार्नमेंट हुंदे आओदे आले द्वाले उस्तों हो सिख के अपने आपनूं अपने प्लिटिकल सिस्टम नाल जोड़दा है प्लिटिकल सोचलाइजेशन नियां कई विदियाने जा ओदियां एजेंसीज ने जिमें स्कूलां तो सिख्या मिल दिया है पार्टी तो सिख्या मिल दिया है अखवारां कम्मिनिकेशन है प्रेस इस सारियां चीज जाता हूं व्यक्ति आपने आपनूं राजनीतिक प्रनाडी नड जोड़दा है उस बारे ग्यान पराप्त करने दा है एस नूं ही प्लिटिकल सोचलाइजेशन लिहा जाना है किसे बैखती फिर प्लिटिकल सोचलाइजेशन तो बाद के बन जाना है प्लिटिकल कल्चर के प्लिटिकल कल्चर जदो असी कोई हेजा सिस्टम असी डॉप्ट कर लेनिया तो अपने आपनों जोड़ लेनिया वो तो अपने आपनों जुदा नहीं कर साकते उस देना इकमिक हो ने थाइज प्लिटिकल कॉल्चर बन जाने ठीव नहीं कि सब्सक्राइग अब्रेटिकल कॉल्चर किसम कर जाने ने जिकितन है इस तरह सोचलाइजेशन दिए किसमा भी हुआ हुआ यान एक dau लिए फिर डिशकल डॉवैलमेंट एंड प्लिटिकल मॉडराइजेशन प्लिटिकल डिवेल्मेंट की है के जदों को राजनीतिक पर नाली प्लिटिकल डिवेल्मेंट असल चे थार्ड वार्ड कंट्री ते बिचो पैदा हुए कंसेप्ट है के जदों सद्नियां दी गुलामीतो बात देश अजाद होए अर्थक तोर ते पस्षडए सी राजनित्क तोर ते पस्षडए सी, हार खेत्तर दे विच पस्षडए मा सी ते ओद विच्चो उसनु अवारना उस अवारना राजनित्क उन्नाने अपना सिस्टम बणाने सी अपने उन्हाने कांस्टिचुशन बनाने सी, यह सारी चीज जांदी उन्हानों जुरूर सी, कि फिर जिड़े देश इस तरह स्टेबल होगे, नमे सब्दान बने, जा उन्हाने अपनिया समस्यानों टैकल कर लई, अपने सिस्टम नों उस दे बराबर बनाया, इस नों ही प् विकास कर देएं, कि जिदो ओबराल समाजदा डुवेलमेंट हों दिया, अशी कह ने हैं, आर्थक, समाजदा, राजनीतक, सोशल, राजनीतक आशी कहना हैं, विकास हो रहे हैं, इस तरह सिस्टम गवेलमेंट हों दिया है, वो अपनिया समस्यानों टेकल कर लई, उस दे ज उसनों अशी विकास कैसा आजए आपने मसले आप हाल नहीं कर सकते ता शीचनु प्लिटिकल विकास नहीं कर सकते के पीलेटिकल सिस्टम विकासवादी है उझे में साड़े इंडिया देविच्च किन्हा तो हो गया किसाणा द्याई जीटेशन चाल दिया गया है साड़ा सिस्टम कमजोरा है विकास में नहीं है गया लड़ खड़ा रहा है विकास में सिस्टम होना है जदो अपनिया समस्या वानूं विदिन दी स्टेट टे आउट आफ दी स्टेट जेड़ा ते प्रेशर परेंदे ने इन पुट नूं ऑट विच कनवाइट कर साकदा है पानिया मंगानूं लोकाने समस्यानूं टैकल कर साकदा है जड़ा सिस्टम ओही विकास वादी राजनीतिक परनाड़ी होंती है जो नहीं कर दी वो इस तरह दी नहीं हो साकदी इस तरह एज सारे विचार डवेलमेंट कही किनी होंती है एज़े की करेक्टर दुबारा को के उन्हों नमें हलाता दे उनसार उन्हों उदा टू कमा बणाओने आ उन्हों ओदे बराबर बणाओने आ जैसी कोई उन्हां ची तबदीली निकरांगे कोई नमें कनून नि बाण गे समस्यामा नमियां हो दियाने क्योंकि जड़ों विकास होंदा है उदे नमें समस्यामा पैदा हूं दियाने नमस्या नमें समस्यामा टैकल करनली सानूं अपने प्लिटिकल सिस्टम नों भी उदे बराबर दा पावर्फुल बनाना पैंदा है टू टैकल दैट प्रावलमज एही मॉडर्नाइजेशन है इस तरह प्लिटिकल डवेलमेंट ते अधि डूनों जुड़े हुए ने दो प्वेस्टन बन देने इस तरह एच थोड़ा होर भी टॉक में अंडर डॉइलमेंट है इदे अंडर डॉइलमेंट डपेंडेंसी थेओरी वाड शिस्टम तेओरी के अंडर डॉइलमेंट एक क्वेस्टन थोड़े विचे नहीं लि क्योंकि माउडर्न प्लीटिकल एनेल्सिस इक नमा मतलवी सब्जेक्ट है जिड़ा पिछले चाली पंजाड़ी साल नां तो ही अध्यान दे विच्च आया है इस सारे नमें टॉपकने ते नमिया समस्यां होने जिड़े के बीमी सदी दे विच्च सामने आया क्योंकि अज नां तो सौ शाल पहला इसमस्यामा राजनितिक परनाली चे नहीं है गया सी क्योंकि राजनितिक परनाली दा हुन जीड़ा दैरा है दा प्लीटिकल सैंस दा जीड़ा दैरा है वह बहुत ब्यापक होगा और उस हार जीज़डा अध billion किता जयान दा है जीड़ी सिद्धे ज सिद्धे रूप विच राजनित्क परनाड़ी ते असर पहुंदी है इस करके तुसी अपना इस सारा पेपर त्यार कर लेना ओके थैंक यू